नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अनिल कुशवाहा आज आपके लिए लेकर आए हैं जो चर्चा और परिचर्चा का विषय है, नया टॉपिक है और ये चूँकि ये क्लासेस ऐप पर भी जाती हैं और आज यूट्यूब पर भी आएँगी, क्योंकि वहाँ थ्योरी क्लास भी चलती है और वहाँ क्वेश्चन भी सॉल्व कराए जा रहे हैं आपके एग्जाम को दृष्टिगत रखते हुए। तो दोनों चीज़ें हैं, आपकी पूरी की पूरी थ्योरी क्लासेस ली जा रही हैं और उसके अलावा ऐप पर आपके प्रैक्टिस भी कराई जाती है। तो अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारा ऐप है डॉक्टर नोट्स Biology. आप इसको, ये जो ऐप दिख रहा है डॉक्टर नोट्स Biology, इसको आप जैसे ही ये लिखेंगे गूगल प्ले स्टोर पे इस तरह का सिंबल आएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा और वहाँ एक ऑप्शन आएगा साइन अप का। तो जैसे ही आप साइन अप करेंगे तो साइन अप करते ही आपको ईमेल आईडी, नाम, मोबाइल नंबर मांगेगा। जैसे ही आप उसको फिल करेंगे, फिल करने के बाद आपको लॉगिन, लॉगिन आईडी और पासवर्ड आ जाएगा, जिसको आप नोट, नोट कर लीजिएगा। जो पासवर्ड आ जाएगा नोट कर लेंगे। वहाँ दो मेंबरशिप दिखाएगा, नौ सौ निन्यानवे और ग्यारह सौ निन्यानवे। नौ सौ निन्यानवे वाली भी मेंबरशिप टीजीटी और पीजीटी का जब तक एग्जाम नहीं होगा, टीजीटी और पीजीटी का तब तक वैलिड रहेगी। ग्यारह सौ निन्यानवे वाली टीजीटी पीजीटी का एग्जाम कराएगी, उसके बाद एलटी के एग्जाम तक वैलिड रहेगी जब तक एलटी का एग्जाम नहीं होगा। जो पसंद हो अपनी ज़रूरत के अनुसार ले सकते हैं। इसके अलावा आपको चार टेलीग्राम के ग्रुप दिखेंगे, जिसमें आपको नोट्स ग्रुप होगा, जिसमें नोट्स और बुक अवेलेबल होंगी, और प्रैक्टिस ग्रुप होगा जहां आपके क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराई जाती है। डिस्कशन ग्रुप होगा जहां रात्रि साढ़े नौ बजे से लेके साढ़े दस तक डेली आपके टॉपिक बाइज डिस्कशन होता है, जिससे आप एग्जाम में स्कोर ज़्यादा कर सकें और आप परमानेंट सिलेक्ट हो सकें। तो आप तुरंत जुड़िए हमारे साथ। किसी भी क्वेरी के लिए हमारा सबसे नीचे ये नंबर दिया है, आप इस पर कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सअप या टेलीग्राम भी कर सकते हैं, या इस पर कॉल कर सकते हैं, हेल्पलाइन नंबर है। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं gymnosperm का। Species of which of the following gymnosperm possesses pneumatophore. देखिए एक्चुअली में निमेटोफोर क्या होते हैं, एक शब्द आया निमेटोफोर, तो निमेटोफोर क्या होते हैं एक्चुअली में रेस्पिरेशन के लिए एक विशेष प्रकार के स्पेशल स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, विशेष प्रकार की संरचनाएं देखने को मिलती हैं, खासकर मैनग्रोव प्लांट्स में देखने को मिलते हैं। किसमें देखने को मिलते हैं? राइजोफोरा आदि मैनग्रोव प्लांट में देख, अक्सर क्वेश्चन पूछता है ये। तो ये अक्सर कहाँ देखने को मिलता है? तो प्रायः मैनग्रोव प्लांट्स में देखने को मिलता है। मैनग्रोव प्लांट्स क्या होते हैं? ऐसे पौधे जो समुद्र किनारे उगते हैं या समुद्र के दलदली भाग पर उगते हैं, चूंकि वहां साल्ट या नमक ज्यादा होने के कारण वो प्रॉपर रेस्पिरेशन नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे पौधों में क्या होता है, जैसे मान लेते हैं ये पौधा है, ये पौधा है, तो यहाँ जड़ों के पास से कुछ ऐसी उभरी हुई संरचनाएं निकलती हैं जिन्हें हम निमेटोफोर के नाम से जानते हैं। किसके नाम? निमेटोफोर, जो प्राय इनमें श्वसन में मदद करते हैं। तो ये मैनग्रोव का विशेषीकृत लक्षण है। मगर कुछ gymnosperm भी ऐसे हैं जिनमें इस तरह के न्यूमेटोफोर जैसी संरचनाएँ देखने को मिलती हैं। वो कौन है? तो टैक्सोडियम है। क्या है? टैक्सोडियम में प्राय न्यूमेटोफोर देखने को मिलते हैं। जेमिया क्या है? सबसे स्मॉलेस्ट, ध्यान रखिएगा, स्मॉलेस्ट gymnosperm है। क्या है? gymnosperm है। पाइनस को क्या बोलते हैं? चीड़ के नाम से जानते हैं। ठीक है, साइकस आप सब जानते हैं, साइकस के बारे में प्रॉपर क्लास हो चुकी है। तो मुझे नहीं लगता कि अगर आप हमारे ऐप से जुड़े हैं और हमारी क्लासेस आपने ली हैं, नोट्स बनाए हैं, तो इनमें से कोई क्वेश्चन आपको परेशान करेगा, ऐसा संभव नहीं है। फिलहाल हमने पूरी कोशिश की है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो पर चलते हैं। What is the true for Pinus? Pinus के लिए सत्य क्या है? इनमें से बहुत सारे ऑप्शन दिए हैं, तो उसने पूछा है पाइनस के लिए सत्य क्या है। तो पाइनस के लिए कहता है monoxylic wood and haustorial pollen tube, तो ये बिल्कुल गलत है। पिक्नोजाइलिक वुड एंड एक्टोमाइकोराइजा बिल्कुल सही है। एक्चुअली में दो प्रकार की स्टेम या वुड पाई जाती है। वुड जो लकड़ी होती है दो प्रकार की होती है, एक होती मैनोजाइलिक, माइनो, ये बहुत क्वेश्चन पूछता है, माइनोजाइलिक, और माइनोजाइलिक किसमें पाई जाती है? माइनोजाइलिक साइकस का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। किसका है? साइकस का विशेषीकृत लक्षण है। कौन सी वुड का पाया जाना? तो साइकस में मैनोजाइलिक वुड का पाया जाना। और पिक्नोजाइलिक पूछ देता है, पिक्नोजाइलिक, देखना पी से पिक्नो, पी से पाइनस, ऐसे याद करना, हम तो ऐसे याद रखें, पी से पिक्नो, पी से पाइनस। अगर पी से स्टार्ट हो रही है लकड़ी यानी पिक्नोजाइलिक, तो मतलब वो पाइनस है, हमने तो ऐसे याद रखा है। और बची कौन है? तो साइकस। तो अगर मोनोजाइ, मोनो, मैनोजाइलिक है तो मैनोजाइलिक किसमें बात करेंगे? तो वो साइकस की बात करेंगे। तो पी से पिक्नो, पी से पाइनस, तो ये पिक्नोजाइलिक वुड किसमें पाई जा रही? पाइनस। यहीं से क्वेश्चन पकड़ में आ गया। और एक्टोमाइकोराइजा, ध्यान रखिएगा, माइकोराइजा किसमें पूछा जाता है? पीजीटी में कई बार क्वेश्चन पूछा गया, एक्टोमाइकोराइजा पाइनस में पाया जाता है। माइकोराइजा होता क्या है? तो कुछ कवक होते हैं, क्या होते हैं? कवक, जिनको इंग्लिश में फंजाई के नाम से जानते हैं, वो इनकी रूट के साथ सिम्बियोटिक कंडीशन में जुड़े रहते हैं। सिम्बियोटिक का मतलब संयोजी रूप से जुड़े रहते हैं। तो सिम्बियोटिक कंडीशंस में इनसे जुड़े रहते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं? तो एक्टो माइकोराइजा बोलते हैं, जो पोटेशियम, फास्फोरस आदि की सप्लाई करते हैं, उसके बदले पौधे से भोजन लेते हैं, तो एक दूसरे के लाइकेन की तरह मदद करते हैं। तो ये एक्टोमाइकोराइजा है, तो ऑप्शन ये सही होगा, ध्यान रखिएगा। देखिए ड्वार्फ सूट पाई जाती मगर माइनोजाइलिक वुड दिया है, यहाँ कंपाउंड लीफ नहीं पाई जाती, ड्वार्फ सूट दिया, तो ये सारे गलत हैं। कौन सा ऑप्शन सही है? बी पिक्नोजाइलिक वुड और एक्टोमाइकोराइजा किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है? तो ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है आपके पाइनस का, तो ध्यान रखिएगा पाइनस के बारे में।
अब देखिए अभी क्वेश्चन जो बताया था क्वेश्चन नंबर तीन में क्या कहता है, the smallest gymnosperm is known as, सबसे छोटा gymnosperm किसे बोलते हैं? सबसे छोटा gymnosperm प्राय किसको जानते हैं? तो पहले आ दिया साइकस रिवोल्यूटा। साइकस रिवोल्यूटा क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा इसका नेटिव प्लेस क्या है, ध्यान रखिएगा इसका कभी-कभी पूछ देता है नेटिव प्लेस क्या है, ये कहाँ पाया जाता है साइकस का ये रिवोल्यूटा, तो चाइना माना जाता है। नेटिव प्लेस इसका कहाँ माना जाता है? चाइना और जापान को माना जाता है। किसको? ये माना जाता है कि ये जो साइकस रिवोल्यूटा है चाइना और जापान में देखने को मिलता है, ध्यान रखिएगा। और इसको लिविंग फॉसिल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लिविंग फॉसिल्स के भी नाम से जानते हैं। अगर पूछ दे कि लिविंग फॉसिल कौन, तो साइकस रिवोल्यूटा दिया हो या फिर साइकस दिया हो, तब उसको आपको सही करना है। इसको टैसो के नाम से जानते हैं, टस्सो। इसका दूसरा नाम क्या रिवोल्यूटा का? तो रिवोल्यूटा को टस्सो के नाम से जानते हैं। किसके नाम जानते हैं? टस्सो के नाम से जानते हैं। और ध्यान रखिएगा ये क्या करता है, साइगो पाम के भी नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जानता है? साइगो पाम के भी नाम से जाना जाता है। इतना साइकस रिवोल्यूटा से जो क्वेश्चन बनते थे हमने सब करा दिए। क्योंकि स्मॉलेस्ट पूछा है, सबसे छोटा gymnosperm कौन है, तो जैमिया पिग्मिया जो है ये सबसे स्मॉलेस्ट है, छोटा है, तो इसलिए ऑप्शन करेंगे सी। क्या करेंगे? सी। देखो हमारे क्वेश्चन जो हम लोगों के टीजीटी, पीजीटी, एलटी, जीआईसी और केवीएस, एनवीएस में जो है तो बहुत ज्यादा हमें साइकस, पाइनस और बहुत आगे पढ़ना है तो इफेड्रा और नीटम से जनरल जो जनरल कैरेक्टर है उससे नीटम से एक आध क्वेश्चन पूछता, बकाया gymnosperm से बहुत क्वेश्चन मतलब आगे नहीं आते। पूरे के पूरे क्वेश्चन साइकस, पाइनस और दो चार क्वेश्चन इफेड्रा और दो चार क्वेश्चन नीटम से पूछता है। तो पूरा का पूरा जो इंपॉर्टेंट है वो साइकस और पाइनस है, जहां से क्वेश्चन दो या तीन क्वेश्चन हर एग्जाम में टीजीटी पीजीटी में आपसे पूछता है यहाँ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आर्चिगोनियम आर एब्सेंट इन, पहले जान लेते हैं आर्चिगोनियम क्या है। तो ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है। क्या है? फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है, अर्थात ये क्या है? मादा जनन अंग है। क्या है? मादा जनन अंग है। कौन मादा जनन अंग है? आर्चिगोनियम क्या है? प्राय मादा जनन अंग है। ये किसमें पाया जाता है? तो आर्चिगोनेटा में पाया जाता है। अर्थात ये कहाँ देखने को मिलेगा? तो हमें ब्रायोफाइट्स में देखने को मिलता है। कहाँ देखने को मिलता है? ब्रायोफाइटा। और इसके अलावा टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा और कहाँ देखने को मिलता है? Gymnosperm, gymnosperm, इन तीनों में देखने को मिलता है। यहाँ सारे जिम्नो, नीटम, नीटम दिया, सिलेजनेला, सिलेजनेला में बिल्कुल पाया जाता है आर्चिगोनियम, और साइकस में पाया जाता है, मार्सिलियम पाया जाता है। मगर नीटम क्या है? नीटम एक ऐसा पौधा है जो एंजियोस्पर्म, ध्यान रखिएगा, एंजियोस्पर्म अर्थात आवृतबीजी और gymnosperm के बीच की कड़ी है, gymnosperm के बीच की कड़ी है। क्योंकि नीटम में gymnosperm जैसे लक्षण भी दिखाई देते हैं, तो इसलिए हम ये बोलेंगे कि gymnosperm में प्राय आर्चिगोनियम या स्त्री, क्या बोलते हैं, स्त्री धानी जो भी बोलते हो, मुझे हिंदी इतनी स्पष्ट नहीं आ रही है, स्त्री जननधानी जो भी बोलते हैं आर्चिगोनियम को, तो प्राय नीटम में एब्सेंट होती है, ध्यान रखिएगा नहीं पाई जाएगी नीटम में। बकाया सिलेजिनेला, साइकस, मार्सिलिया। देखिए मार्सिलिया क्या है, एक टेरिडोफाइट है, क्या है, टेरिडोफाइटा है। इसे क्या बोल, और ये सिलेजिनेला क्या है, टेरिडोफाइटा है। इसे क्लब मास के भी नाम से जानते हैं, क्लब स्मॉल क्लब मास के नाम से जानते हैं मार्सिलिया को, सॉरी इसको सिलेजिनेला को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है, the largest male gameto gametes are found in. सबसे लार्जेस्ट जो मेल गैमीट होता है, यानी जो नर, नर गैमीट होता है, क्या होता है, युग्मक बोलते हैं, जो गैमीट होता है वो सबसे बड़ा किसका होता है? तो सबसे बड़ा पूरे पादप जगत में सबसे बड़ा मेल गैमीट्स किसका देखने को मिलता है, तो साइकस का देखने को मिलता है। ये भी पूछ देता है, ये मल्टी फ्लैजिलेट होता है, मल्टी फ्लैजिलेट या सीलिएट होता है, मल्टी। ये लट्टू के आकार का होता है, टॉप लाइक होता है, कैसा होता है, लट्टू के आकार का होता है। ये अगर संरचना आप देखेंगे बुक में, आप अगर अगर पढ़ेंगे तो ये इस तरह से देखने, यहाँ इस तरह से आपको सीलिया नजर आते हैं। ये सबसे बड़ा है, लार्जेस्ट है, तो किसका है, साइकस का। टेरिस क्या है, टेरिस एक टेरिडोफाइट है। पाइनस क्या क्या होता है, पाइनस में एक क्वेश्चन पूछता है, विंग पॉलन ग्रेन, ध्यान रखिएगा विंग्ड पॉलन ग्रेन पूछ देता है किसमें पाए जाते हैं, पॉलन ग्रेन किसमें देखने को मिलते हैं। तो विंग्ड जो पॉलन ग्रेन होते हैं प्रायः कहाँ देखने को मिलते हैं हमें, तो विंग्ड पॉलन ग्रेन जो देखने को मिलते हैं वो हमें देखने को मिलते हैं पाइनस में। पाइनस का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछता है, उसका पॉलन ग्रेन कैसा बना होता है, तो प्रायः इस तरह का होता है, इसमें दो इस तरह से पॉलन के विंग्ड देखने को मिलते हैं या विंग देखने को मिलते हैं, ये इस तरह से दिखाई देता है ये। तो ये दो क्वेश्चन है। राइजोपस को क्या बोलते हैं, राइजोपस क्या एक कवक है, फंगस है, जिसको हम किसके नाम जानते हैं, ब्रेड मोल्ड के नाम से जानते हैं। किसके नाम जानते हैं, ब्रेड मोल्ड के नाम से जानते हैं। टेरिस क्या है, टेरिडोफाइट है। फिर क्वेश्चन पूछता है डिप्लोजाइलिक, क्वेश्चन नंबर सात पूछ रहा है diploxylic vascular bundle are found in. प्राय डिप्लोजाइलिक वैस्कुलर बंडल हमें कहाँ देखने को मिलते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और उम्दा क्वेश्चन है कि डिप्लोजाइलिक वैस्कुलर बंडल हमें कहाँ देखने को मिलते हैं, तो आप लोग बताएँ कहाँ देखने को मिलते हैं। तो डिप्लोजाइलिक किसमें देखने को मिलते हैं? तो डिप्लोजाइलिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है साइकस का, और ये पीजीटी और टीजीटी में क्वेश्चन बन चुका है। डिप्लोजाइलिक जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है वो डिप्लोजाइलिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स किसका है? तो वो है साइकस का। इसमें डिप्लोजाइलिक में होता क्या है? तो जाइलम दो प्रकार का पाया जाता है। क्या होता है? जो जाइलम होता है वो टू टाइप होता है। कौन कौन? एक सेंट्रीफ्यूगल होता है, क्या होता है? सेंट्रीफ्यूगल जाइलम होता है, एक सेंट्रीपीटल होता है, सेंट्री सॉरी सेंट्रीपीटल। तो ये दो प्रकार का जाइलम पाया जाता है। कौन कौन से? सेंट्रीफ्यूगल और सेंट्रीपीटल, दो प्रकार का जाइलम पाया जाता है, इसीलिए इसे डिप्लोजाइलिक बोलते हैं। और डिप्लोजाइलिक कंडीशन देखने को कहाँ मिलती है? तो इसके रैकिस में देखने को मिलती है। पूछ दे कि डिप्लोजाइलिक कंडीशन कहाँ देखने को मिलती है, तो इसका जो आ, साइकस का जो रैकिस होता है उसमें ये डिप्लोजाइलिक कंडीशन देखने को मिलती है। और इसके जो रैकिस होता है, रैकिस मिसार्च होता है। कैसा होता है? मिसार्च होता है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। कैसा होता है? मिसार्च होता है। और दो शब्द आते हैं, एक आता है एक्सार्च, एक आता है इंडार्च, एक आता है मिक्सार्च। तो जब आप क्लास हमारी देखेंगे ऐप पर अगर आप जुड़ते हैं तो वहाँ सब कुछ डिटेल में पढ़ाया गया है। अगर यहाँ बताने लगेंगे तो यही पढ़ाते हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ में क्या है? To study of the medullary rays in their height and width, which of the following planes will you suggest for the, तो सजेस्ट फॉर द क्या करता है? Section, suggest for the section the Pinus stem. कहता है अगर medullary rays in their height and width का अध्ययन करना है हमें, हाइट और विड्थ का, तो planes will you suggest section the Pinus stem, क्या करेंगे? तो रेडियल लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन करेंगे तो हमें मेडुलरी रेज दिखाई देंगी। क्वेश्चन नंबर दस पे चलते हैं। दस नंबर क्या कह रहा है? If the leaf of Pinus है सिक्सटीन क्रोमोसोम, पाइनस के लीफ में क्रोमोसोम की संख्या कितनी है? सिक्सटीन, और ये कैसे है? टू एन है। Number the chromosome in the endosperm, हरदम जो बहुत उम्दा क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा पूछा जाता है, तो जितने भी gymnosperm है, ध्यान रखिएगा, जितने भी gymnosperm है और जिन gymnosperm में आ, जो क्रोमोसोम की संख्या होती है, किसकी संख्या? क्रोमोसोम की जो नंबर होते हैं वो हरदम हैप्लॉइड होते हैं। क्या होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। तो इनमें चूंकि डिप्लॉइड क्रोमोसोम 16 है तो हैप्लॉइड क्रोमोसोम क्या होगा? आठ। तो जो इंडोस्पर्म में जो क्रोमोसोम्स की संख्या होगी वो आठ होगी, क्योंकि हरदम हैप्लॉइड क्रोमोसोम ही gymnosperm का कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
In Cycas leaflet the vascular bundle is, Cycas की जो लीफलेट होती है और उसमें किस प्रकार का वैस्कुलर बंडल हमें प्रायः देखने को मिलता है? क्या देखने को मिलता है? प्रायः किस प्रकार का हमें वैस्कुलर बंडल प्रायः देखने को मिलते हैं? तो हमें प्रायः जो वैस्कुलर बंडल देखने को मिलते हैं लीफलेट में, वो कैसे देखने को मिलते हैं? तो आप लोग बताएँ। तो वो प्रायः मिस आर्च देखने को मिलते हैं। कैसे देखने को मिलते हैं? मिस आर्च प्रकार के वैस्कुलर बंडल देखने को मिलते हैं साइकस लीफलेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बारह number, which of the following is not true for the Pinus. निम्नलिखित में कौन सा पाइनस के लिए सत्य नहीं है? पाइनस के लिए इनमें से सत्य क्या नहीं है, तो उसकी चर्चा कर लेते हैं। तो ब्रैक्स एंड ओवलीफेरस स्केल बिल्कुल ये पाइनस में पाए जाते हैं। ब्रैक्स और ये वाला जो क्वेश्चन आया था ये एल टी दो हज़ार अठारह में क्वेश्चन पूछा गया था कि ओवलीफेरस स्केल किस में पाए जाते हैं। ये सेम टू सेम क्वेश्चन पूछा था, इसमें कोई मतलब ऐसा नहीं था कि जो ना पूछा गया हो, बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन उसी हूबहू पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था रेजिन कैनाल एंड निडिल, बिल्कुल ये रेजिन कैनाल और निडिल ये भी पाई जाती है आपके उसी पार्ट में यानी पाइनस में। ट्रैकिड्स एंड बॉर्डेड पिट्स ये भी किसमें पाई जाता है? पाइनस में। मैनोजाइलिक वुड किसमें पाई जाती है? तो अभी बताया था केवल साइकस में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? साइकस में। और चूंकि पाइनस का पूछा है नहीं सत्य है तो ऑप्शन डी बिल्कुल सत्य नहीं है। क्या है? ऑप्शन जो डी है बिल्कुल भी सत्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। In which of the following gymnosperms genus the seed are suppose to be the bitegmic. निम्नलिखित किस अनावृत बीजी वंश में बीज दो चूली माने जाते हैं? तो एक्चुअली में देखिए साइकस और जो पाइनस है उनमें यूनिटेगमिक होता है, एक पाया जाता है, मगर इफेड्रा जो है ये अपर वंश है, जो ऊपर का हिस्सा ये बाइटेगमिक इसमें कंडीशन देखने को मिलती है ओव्यूल में, तो ऑप्शन आएगा इफेड्रा। क्या आएगा? इफेड्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चौदह number question, the endosperm in gymnosperm is formed by. अनावृत बीजी पौधों में भ्रूणपोष बनता है। अनावृत्ति बीजी पौधों में भ्रूणपोष बनता है तो ये बिफोर फर्टिलाइजेशन बनता है, ध्यान रखिएगा, बिफोर फर्टिलाइजेशन निषेचन से पूर्व बनता है। तो यहाँ ये भी गलत है, ये भी गलत है। फ्रॉम मेगास्पोर बिल्कुल सही है, मेगास्पोर से ही बनता है फर्टिलाइजेशन से पूर्व, तो ऑप्शन इसका हम क्या सही कर देंगे? तो दोस्तों इसका ऑप्शन सही करेंगे सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which one of the following pairs genera is known as the living fossil living fossil किन्हें कहते हैं? जो उस समय भी जीवित थे आ, आ, जब मतलब इनका अस्तित्व था और आज भी अस्तित्व ऐसे सब लिविंग फॉसिल कहलाते हैं। तो प्राय ये क्वेश्चन टीजीटी पीजीटी एलटी जीआईसी का कॉमन क्वेश्चन है। तो साइकस भी लिविंग फॉसिल अभी बताया था साइकस और विल्यूटा लिविंग फॉसिल के अंतर्गत आता है और गिंगो बाइलोबा भी लिविंग फॉसिल्स के अंतर्गत आता है। ये दोनों लिविंग के अंतर आते हैं तो ऑप्शन ए सही करेंगे, साइकस और गिंगो बाइलोबा दोनों के दोनों लिविंग फॉसिल्स के अंतर्गत आते हैं। तो दोनों को सही करेंगे तो ऑप्शन ए सही करेंगे। इसमें देखिए साइकस तो लिविंग फॉसिल है, मगर पाइनस तो है नहीं तो ऑप्शन ये गलत हो जाएगा। गिंगो तो है, ये है नहीं, इनमें ये नहीं तो ऑप्शन क्या सही करेंगे? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। Tar turpentine oil is derivate derived for अगर जो तारपीन का तेल होता है वो किससे प्राप्त किया जाता है? तो तारपीन का तेल पाइनस से प्राप्त किया जाता है। किससे प्राप्त किया जाता है? पाइनस से प्राप्त किया जाता है। तो ऑप्शन ए सही करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया। The endosperm of gymnosperm is commonly, जो इंडोस्पर्म है gymnosperm का वो प्राय होता है, कैसा होता है? अभी हमने बताया हरदम हैप्लॉइड होता है, अगुणित होता है। कैसा होता है? अगुणित या हैप्लॉइड होता है। और चूँकि क्यों? क्योंकि ये फर्टिलाइजेशन से पहले बनता है, फर्टिलाइजेशन के पहले बनता है, इसीलिए ये हरदम हैप्लॉइड होता है। ट्रिप्लॉइड किसका होता है? तो ट्रिप्लॉइड होता है एंजियोस्पर्म का। किसका होता है? एंजियोस्पर्म का जो होता है वो ट्रिप्लॉइड होता है। ध्यान रखिएगा, बहुगुणित होता है। समझ गए होंगे आप? तो ऑप्शन इसका क्या सही लगाएँगे? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है? कह रहा है which of the following is a character of gymnospermous wood. Gymnosperm निम्नलिखित में अनावृत बीजी काष्ठ का लक्षण है, क्योंकि ये इनमें वेसल्स का अभाव होता है। क्या होता है? वेसल्स का अभाव होता है, यानी वेसल्स नहीं पाई जाती, और वेसल्स नहीं पाई जाएँगी तो इनमें छिद्र नहीं होंगे, तो अर्थात ये नॉन पोरस होती हैं। क्या होती हैं? नॉन पोरस। जब हमने आपको इकोनॉमिक बॉटनी पढ़ाई है तो देखना ये तीनों पोरस और रिंग पोरस, डिफ्यूज पोरस, तीनों को तीनों वहां हमने आपसे विस्तृत में चर्चा की कि पोरस किसकी लकड़ी पाई जाती है, नॉन पोरस किसकी पाई जाती है, ये विस्तृत चर्चा आपसे की है। आप ऐप पर जाकर इकोनॉमिक बॉटनी देखेंगे तो सब क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 में क्या कह रहा है? Which of the following pair is not correctly matched. इनमें से कौन करेक्टली मैच्ड नहीं है? तो साइकस का मोटाइल होता है, बिल्कुल सही है, अभी हमने बताया ही। पाइनस पिक्नोजाइलिक होता है, ये भी बिल्कुल सही है। इफेड्रा मैनोजाइलिक होता है, तो ये बिल्कुल गलत है। मैनोजाइलिक कौन होता है? साइकस होता है। साइकस प्राय मैनोजाइलिक होता है, तो ऑप्शन सी सही होगा कि कौन सही नहीं है, तो सी नहीं सही। गिंगो बाइलोबा को मेडन हेयर ट्री कहते हैं, बिल्कुल यही कहते हैं, तो ऑप्शन सी सही होगा। मैनोजाइलिक जो होता है साइकस होता है, ना कि इफेड्रा, यही गलत है, तो ऑप्शन सी इसका सही होगा।
क्वेश्चन नंबर 20 पे चलते हैं। Mark the gymnospermous plant in which archegonium absent. इनमें से किसमें आर्चिगोनियम अनुपस्थित होती है? तो प्रायः आर्चिगोनियम जो अनुपस्थित होती है वो किसमें होगी? पाइनस में क्या होती है? प्रेजेंट होती है, साइकस में प्रेजेंट होती है, इफेड्रा में प्रेजेंट, ये आएगा नीटम। नीटम में क्या करेंगे? अब्सेंट करेंगे, नहीं पाई जाती है, क्योंकि ये एंजियोस्पर्म के बहुत नजदीक है, इनमें एंजियोस्पर्म के अधिकतर करेक्टर देखने को मिलते हैं। और आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Coralloid root are found in, coralloid root या प्रबलाभ मूल किसमें पाए जाते हैं? तो ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है साइकस का। साइकस में दो प्रकार की रूट पाई जाती हैं, एक नॉर्मल रूट, नॉर्मल रूट और दूसरी जो रूट होती हैं वो पाई जाती हैं कोरलॉइड रूट। जो कोरलॉइड रूट होती हैं ये जियो निगेटिव होती हैं, ये अंदर की ओर ना धंसकर सरफेस पे चलती हैं, सरफेस पे फैलती हैं। और ये क्या करती हैं, इनका मुख्य कार्य होता है, इनमें क्या पाए जाते हैं कोरलॉइड रूट में, इनमें एल्गी पाए जाते हैं। कौन? नॉस्टॉक साइकेडी और एनाबीना साइकेडी आदि पाए जाते हैं, जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में मदद करते हैं इसकी। तो साइकस में की कोलराइड रूट में पाए जाते हैं। ध्यान रखिएगा, साइकस में दो प्रकार की जड़ों का पाया जाना कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है और इसको आप ध्यान में रखिएगा। और इनकी जो लेटरल ब्रांचेज होती हैं साइकस के कोलराइड रूट की, वो ब्रांचेज होती हैं, एपोजियोट्रॉपिक होती, ब्लू is green होती हैं, एल्गल जोन इनमें पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। और इनमें एनाबीना, नॉस्टॉक और ऑसिलेटोरिया भी पाई जाती हैं। और इनमें प्रायः द्वितीयक यानी सेकेंडरी जो ग्रोथ होती है वो एब्सेंट होती है। कैसी होती है? एब्सेंट नहीं पाई जाती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा। इसी के साथ नमस्कार।